दर्शकों नमस्कार है आपको एक बार फिर से स्वागत, अभिनंदन। news DNN की खास पेशकश Daastaan E Kaamyabi, एक आम आदमी का खास सफ़र, वो सिलसिला जो ज़िंदगी के नए आयाम स्थापित करता है। हमारे बहुत सारे ऐसे दोस्त जो ज़िंदगी में ये सोचते हैं कि success can be achieved overnight, उस श्लोक को, उस फ्रेज को हम उनकी नज़रों से दूर करना चाहते हैं, क्योंकि सक्सेस का, ज़िंदगी की किसी भी प्राकृतिक चीज़ का, जिसको कि हम नैसर्गिक चीज़ें भी कह सकते हैं, उनका एक सिस्टम ऑफ ऑपरेशंस होता है, एक लय होती है जिसमें वो बढ़ती हैं और आगे बन करके उभर के आती हैं। दोस्तों, कामयाबी सबको पसंद है, लेकिन उस कामयाबी की कीमत क्या होती है, उस कामयाबी के पीछे समर्पण क्या होता है, सबसे ज़रूरी चीज़ वो है। इसी सिलसिले को हम अपने राजनीतिक सफ़रनामे में बढ़ा रहे हैं। आज हमारे साथ हैं इस देश के प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ श्री सोनकर शास्त्री जी। शास्त्री जी, बहुत बहुत अभिनंदन, स्वागत आपका news DNN में, और धन्यवाद आपने समय निकाला। मुश्किल होता है, हमें पता है, अपने व्यस्त शेड्यूल में से हमारे लिए टाइम निकाला। और दर्शकों को हम चाहेंगे जो आपकी ज़िंदगी रही है, जो बचपने से लेकर के आज तक का आपने सफ़र करा, शिक्षा के क्षेत्र में बताने की ज़रूरत नहीं है, आपकी जो क्वालिफिकेशन है दुनिया जानती है, फिर भी हम अपने दर्शकों के लिए आपके मुंह से वो बातें सुनेंगे। शिक्षा में भी सफलता प्राप्त करी, एक नया आयाम स्थापित करा। राजनीति में भी कहने की ज़रूरत नहीं है, खुद इस्टेब्लिश हुए और बहुत सारे लोगों को इस्टेब्लिश करा, और राजनीति भी अपनी शर्तों पर, अपने टर्म्स पर और सत्य पे चलते हुए। बहुत कुछ है जो हम चाहेंगे कि आज हमारे दर्शक आपको सुने, और दर्शकों सिर्फ सुनने तक हमारा दायित्व खत्म नहीं होता, हम ये भी चाहते हैं कि आप सुनिए, उन बातों को अपने अंदर उतारिए और उसके क्या लाभ हैं वो ज़रूर हमें बताइए, जिससे हमें हौसला मिलता है। तो आज इस सिलसिले की हम शुरुआत करते हैं सोनकर शास्त्री जी के साथ। सबसे पहले तो उनसे इजाज़त लेते हैं कि हम उनके ज़िंदगी के व्यक्तिगत अनुभव, आज एक सौ पंचानवे देशों में news DNN स्थापित है, देखा जा रहा है, और हम चाहेंगे कि उनके ये अनुभव लोगों के काम आए, उनकी इजाज़त से हम इसको पूरी दुनिया में पेश करें। तो शास्त्री जी, सबसे पहले हम शुरुआत करना चाहते हैं आपके बचपने से। जैसे हमारा धारावाहिक का नाम है टॉक शो का, Daastaan E Kaamyabi, एक आम आदमी का खास सफ़र। जिस परिवेश से आप निकल के आए, बनारस से, कैसे आपके बचपने की शुरुआत हुई और क्या-क्या चीज़ें थीं जिन चीज़ों को देख करके आपके मन में आता था कि मैंने कुछ विशेष बनना है या कुछ बनना है?
देखिए, बिल्कुल आप ऐसे प्रश्न किए हैं और अंतर्मन की भित्तियों में उठते हुए उन चित्रों की तरफ आपने आकर्षित किया है जो कहीं ना कहीं बहुत पीछे छूट गया है, लेकिन हमने कोशिश किया है कि उसको छोड़ने की बजाय कहीं ना कहीं सजो करके रखा जाए। और वास्तव में कभी-कभी जब अकेले में रहने की इच्छा होती है तो वो सारी चीज़ें एक-एक करके बहुत अच्छी लगती हैं, मन भर आता है वो सब चीज़ें सोच करके। एक वाराणसी के गांव में हम लोग रहते थे, परिवार साधारण ही था। जब फादर हमारे पिताजी बतलाते थे कि वो साड़ी की बुनाई करते थे और वो भी नौ वर्ष की आयु में वो साड़ी की बुनाई करते थे, तो वो वहीं से हम लोगों की चुनौती शुरू हो जाती थी कि हम लोग ऐसे बाप के बेटे हैं जिसने संघर्ष को अपने जीवन का अभिन्न बनाया था और नौ वर्ष की आयु में ही वो साड़ी की बुनाई और छोटे-मोटे इस प्रकार के मजदूरी इत्यादि करते हुए वो हम लोगों को यहाँ तक पहुँचाए। सच बात है, उन्होंने बहुत ज़बरदस्त उस ज़िंदगी को नज़दीक से देखा, जिसको मैं कह सकता हूँ कि अब हमारे बच्चे शायद नहीं देख सकेंगे। गांव में रहते, गांव के स्कूल में पढ़ते थे, प्राइमरी स्कूल में, सरकारी स्कूल।
सरकारी
फिफ्टी परसेंट बच्चे अर्धनग्न स्थिति में आते थे। हमें आज भी याद है हमारे पुराने दोस्त सत्यनारायण, मंगल और भोला, बाबूलाल, पारस, शारदा, भगवान दास, ऐसे बच्चे थे जिनके शरीर पर कपड़े भी नहीं होते थे, लेकिन वो पढ़ते थे। और धीरे-धीरे हम लोग प्राइमरी स्कूल पास करके फिर पास में ही एक टाउन एरिया था मंडुआडीह, वहाँ जा कर के एक स्कूल में पढ़ना शुरू किए।
छठवीं, सातवीं, आठवीं, छठवीं में जाते ही अंग्रेजी भाषा पढ़ना पड़ा। यानी आप कल्पना करें कि पाँचवीं तक हम लोग ए बी सी डी भी नहीं जानते थे।
हाँ जी, उस समय मेरे ख्याल से हम अगर ये साठ के दशक की बात होगी, साठ पैंसठ के दशक की, तो उस समय तक शिक्षा का इतना ज़्यादा नहीं हो पाया था विस्तार की इंग्लिश शुरू हो जाती। खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में तो बहुत ही मुश्किल हुआ करता था।
अब ए बी सी डी पढ़ते ही पहले उत्सुकता थी अपना नाम अंग्रेजी में लिखा जाए।
<laughs> बहुत सुंदर।
मैंने अपने नाम की स्पेलिंग लिखना शुरू किया अपनी उत्सुकता से, B I J A Y मैंने लिखा, बी फॉर बॉम्बे। और चलता रहा है, पढ़ाई ऐसे ही चलती रही। आठवीं भी पास किया। फिर आठवीं के बाद हम लोग सिटी में पढ़ने के लिए गए, बनारस शहर में, क्योंकि हम लोग गांव में रहते थे। पैजामा शर्ट पहन के जाते थे, लड़के चिढ़ाते भी थे कौन सा ड्रेस पहन के आए हो। सेंट्रल हिंदू बॉयज स्कूल में हम लोग रिटन टेस्ट दे करके पास किए थे और नाइन्थ क्लास में वहाँ एडमिशन लिए थे। उस समय रिटन टेस्ट इक्का दुक्का विद्यालयों में चलता था,
अच्छा।
पर हम लोग रिटन टेस्ट दिए और हमारे इत्तफाक था कि हमारे गांव के सात बच्चे रिटन टेस्ट दिए थे और सात के सातों का सिलेक्शन हुआ था। सारे बच्चे फिर वही जो प्राइमरी स्कूल में जो माहौल था वही मिडिल स्कूल में माहौल, और वही फिर जाकर के हम लोगों को शहर में साथ में पढ़ रहे हैं। हम लोगों का एक ग्रुप था, ग्रुप से बाहर नहीं जा पाते थे क्योंकि बाहर की दुनिया बिल्कुल अलग थी। पैजामा को टॉन्ट करते थे कि हम लोग पेटीकोट पहन के आए, <laughs>
हाँ, पहले ज़माने में वो चलते भी थे थोड़ा सा।
चिढ़ाते थे बच्चे। बहरहाल वहाँ भी हम लोगों ने पढ़ाई लिखाई किया। लेकिन कहने का ये कि ये सब सारी चीज़ें मुझे कहीं ना कहीं मेरे परिवार से मिल रहा था। मेरी माँ का केवल एक निर्णय जो मुझे बहुत भावुक बना देता है, उनका एक निर्णय था कि मेरे घर में कभी भी अल्कोहल नहीं आएगा, कभी भी नॉनवेज नहीं आएगा, और इससे जो बचत होगी मैं अपने बच्चों के पढ़ाई लिखाई पर खर्च करूंगी। उनके एक निर्णय ने हम लोग पांच भाई, सगे पांच भाई और चार बहनें, और उनमें सबसे छोटा मैं हूँ।
सभी पढ़ाई लिखाई में हम लोग आगे।
और माता जी भी शिक्षित थी।
बिल्कुल पढ़ी लिखी नहीं थी।
दर्शकों, विजय जी के साथ बातचीत का सिलसिला शुरू हो चुका है और आप लोग देख रहे हैं, मुझे बीच में बोलने की ज़रूरत भी नहीं पड़ रही है। इनकी आंखों में वो सारा कुछ उतरना शुरू हो गया, इनकी वाणी में वो भावनाएं लरकनी शुरू हो गई जो शायद इनके लिए कितनी महत्वपूर्ण है ये तो सब जानते हैं, लेकिन वो भावनाएं एक चीज़ की अभिव्यक्ति है कि ये जो बोल रहे हैं ये प्लान्ड नहीं है। ये जो बोल रहे हैं, ये जो स्वप्न आंखों में इनके दिख रहे हैं, जो कभी इन्होंने जिए थे, वो फैब्रिकेटेड नहीं है। सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। एक जो बहुत सुंदर बात इन्होंने खुद अपने आप कह दी, जो अक्सर हम लोग बातचीत करते हैं अपने मेहमान के साथ, माताजी भी शिक्षित नहीं थी, जो सो कॉल्ड शिक्षा कही जाती है आज के ज़माने में, जिसके लिए लोग भाग रहे हैं, पैसा खर्च कर रहे हैं, और पिताजी ने भी शायद वो शिक्षा नहीं ली थी जो एक खाली किताबी ज्ञान होता है। लेकिन एक ज्ञान जो बहुत बड़ा उभर के आया इनकी बातचीत से, माता-पिता के लिए उनके सम्मान के स्वरूप, शायद इनकी आंखों में भी वो सम्मान दिख रहा है कि अल्कोहल वाज नॉट अलाउड, जो आज की पढ़ी लिखी संस्कृति का हिस्सा बन चुका है, जो इस देश की संस्कृति से बिल्कुल अलग है, वो उस समय में शायद वो शिक्षा जरूर ना रही हो किताबों की, लेकिन वो आध्यात्मिक शिक्षा पूरी मौजूद थी। और वही कारण रहा कि नवी संतान थे, ये सबसे छोटे थे भाई बहनों में, उसके बावजूद भी शिक्षा का और संस्कार का जो स्तर है वो दिख रहा है। विजय जी, हम बातचीत का सिलसिला आगे शुरू करते हैं। आपने बताया मम्मा के, माता जी के बारे में कि वो शिक्षित ना होते हुए भी उन्होंने ये दो चीज़ों को घर से बिल्कुल बैन करके रखा, नशा और नॉनवेज। आपने ये बताया कि जब आप अपने गांव से उठ करके शहर में गए, एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई करके आपको एडमिशन मिला, जो कि उस समय बहुत बड़ी चीज़ हुआ करती होगी। बहुत ही कम ऐसे इंस्टीट्यूशंस रहे होंगे पूरे हिंदुस्तान की अगर हम बात करें, गिने चुने रहे होंगे जहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना पड़ता था। कहने की कोई ज़रूरत नहीं है दर्शकों, आर्थिक जो हालात थे पता ही चल गए। जो समर्पण था माता-पिता का बच्चों के लिए और शिक्षा के लिए, वो भी समझ में आ गया। अब हम विजय जी से, शास्त्री जी से बात करेंगे कि वो सफ़र कैसे निभाया गया होगा।
<laughs> बिल्कुल घर का जो वातावरण था बहुत ही अच्छा बन गया था और माँ के उस निर्णय ने कम से कम हमारे परिवार का स्वरूप बदल दिया था। मेरे बड़े भाई वो काफ़ी पढ़े लिखे हुए, दो विषय से उन्होंने एमए किया था, वो भी पार्लियामेंट मेंबर हुए थे। कल्पना कीजिए कि उन्होंने 42 नॉवेल्स लिखा था। उनको जब वो ग्यारहवीं क्लास में थे तो उन्होंने नॉवेल लिखा था जिस पे उनको नेशनल अवार्ड भी मिला था।
हम ज़रूर चाहेंगे कि उनका नाम, उनका ज़िक्र आप करें।
वो राजनाथ सोनकर शास्त्री के नाम से जाने जाते थे। और इनफैक्ट हमारा गांव, जो फादर जहां हम लोग पैदा हुए वो एक दूसरा गांव था। हमारे दादाजी का गांव जो था वो लालपुर करके बनारस का ही एक गांव है और लालपुर से बगल में ही लमही एक गांव हुआ करता है, जिसको दुनिया भर के लोग इसलिए जानते हैं कि लमही गांव में प्रेमचंद जी पैदा हुए थे, मुंशी प्रेमचंद। उनका गांव और हम लोगों का जो पैतृक दादा के समय का गांव दोनों अगल बगल में था। और हम लोग सुनते भी थे कि शायद दादाजी का और प्रेमचंद जी का बड़ा अच्छा रिश्ता था। इसका प्रमाण ये है कि दादाजी हमेशा बड़े भाई साहब से कहते थे कि देखो हमारा एक दोस्त बहुत पढ़ा लिखा और उपन्यास उसने लिखा है, तुम लोग भी उपन्यास लिखना, राइटर बनो। तो भाई साहब मेरे ग्यारहवीं क्लास में ही एक उपन्यास लिखे जो चपा भूले राही नाम से, और उस पर उनको नेशनल अवार्ड भी मिला। <laughs> बल्कि एक अजीब घटना हुई, जब वो नेशनल अवार्ड लेने के लिए जाते हैं तो मंत्री जी ने पूछा कि बेटा तुम्हारे पापा नहीं आए? तो उन्होंने कहा पापा को तो बुलाया नहीं गया था। तो उन्होंने कहा क्या तुम ही राइटर हो? <laughs>
<laughs> अच्छा, उनको ये लगा कि शायद बेटा पिता के बिहाफ पर पे वो लेने आया है अवार्ड।
फिर उन्होंने उनको आलिंगन किया, कहा बहुत अच्छा लगा। और ये सारी चीज़ें हम लोगों को परिवार में देखने को मिलती थी। मेरे मन में भी आया कि मैं भी लेखक बनूंगा, लेकिन पता नहीं क्यों मेरे मन में ये आया कि मैं कहानी किससे नहीं लिखूंगा, कुछ सीरियस विषय पर मैं काम करूंगा। और मेरी इच्छा थी कि मैं अर्थशास्त्र का अध्ययन करूंगा और देश की जो जो चुभती थी हम लोगों को गरीबी, और गरीबी का परिणाम भी हम लोग देखते थे। विद्यालय में जो अच्छे परिवार के लड़के आते थे उनमें और हम लोगों में एकदम अलग सारी चीज़ें दिखती थी, कपड़े इत्यादि से लेकर के और सब कुछ। मुझे लगता था कि इसका सलूशन ढूंढना पड़ेगा। और मैं तभी से, जब मैं हाई स्कूल में था, तभी से मैं तय किया था कि मैं अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में काम करूँगा और देश में जो ये जो अमीरी गरीबी की समस्या है इसका समाधान खोजना पड़ेगा। बाद में मैंने इस संदर्भ में पार्लियामेंट में भी कई जगह बात किया। मैंने सुब्रमण्यम स्वामी से लेके इंद्रजीत गुप्त जब हुआ करते थे उनसे भी सीरियसली इस विषय पर बात करता था कि देश में बेरोजगारी की समस्या कैसे ख़त्म हो और ख़ासतौर से ये अमीरी गरीबी का जो एक गैप है, इस गैप का कोई समाधान तो निकलना चाहिए। देखिए, मुझे दो तीन चीज़ें जो मैंने विशद अध्ययन किया तो मुझे मिला। एक तो भारत में जो कास्टिज्म है, जातिवाद, इसमें तथाकथित उच्च जाति के लोग तथाकथित निम्न जाति के लोगों के साथ भेदभाव रखते हैं, घृणा और नफरत की भी बात मैं कह सकता हूँ। सेम यही चीज़ें यूरोप और अमेरिका में जब मैं देखता हूँ तो वहाँ रेसिज्म के रूप में मुझे दिखाई देता है, और वहाँ भी वाइट लोग उतना ही घृणा, नफरत, हीन भाव ब्लैक के साथ रखते हैं जितना कि हमारे देश में उच्च जाति के लोग निम्न जाति के लोगों के साथ। यानी भारत का कास्टिज्म, यूरोप और अमेरिका का रेसिज्म दोनों मुझे एक दिखाई देता है। लेकिन बावजूद इसके, इन दोनों समस्या के, दुनिया में मुझे एक और समस्या भी दिख रही है, इक्वली इन्हीं दोनों के बराबर, वो है अमीरी गरीबी की समस्या। आज अमीरों के मन में उतना ही घृणा, नफरत या हीन भाव गरीबों के प्रति होता है जितना कास्टिज्म में उच्च जाति के लोगों का निम्न जाति के लोगों के साथ, या रेसिज्म में वाइट लोगों का ब्लैक लोगों के साथ, उतना ही अमीरों का गरीब। ये तीन समस्या ऐसी है दुनिया की जो बहुत गंभीर समस्या है, इसका समाधान निकलना चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है, जो जहाँ तक मैं उस निष्कर्ष पर पहुँचा हूँ, जो बचपन से मैं सोचता था कि इन समस्याओं का समाधान निकालना है, इन तीनों समस्या का एक ही समाधान मैं अभी तक उसी निष्कर्ष पर पहुँचा हूँ, और वो समाधान है भारत के कास्टिज्म का या यूरोप अमेरिका के रेसिज्म का या शेष विश्व में अमीरी गरीबी का।
बेस्ट ह्यूमन बीइंग। अच्छा मनुष्य अगर बन जाए तो ये तीनों समस्याओं का समाधान हो जाएगा। और बेस्ट ह्यूमन बीइंग बनने के बाद दुनिया की हर समस्या का समाधान हो जाएगा। बल्कि हम केवल अपनी सोसाइटी की रक्षा नहीं कर पाएंगे, बल्कि आज जो कल अब दो दिन पहले पर्यावरण दिवस मनाया गया है कि पृथ्वी खतरे में है, इसका भी समाधान निकल जाएगा। हम बहुत अच्छे व्यक्ति अगर बन जाएं तो हम अपने को, अपने समाज को, अपने देश को और अपने विश्व को सुरक्षित करेंगे। ये, ये बुनियादी रूप से कब पैदा हो जाएगा अच्छा बनते ही, इसको कोई मेजर भी नहीं कर पाएगा और बन हो जाएगा सब ठीक। और वो अच्छा बनने के लिए क्या ज़रूरत, एक अच्छा मनुष्य बनने के लिए क्या चाहिए, क्या तत्व होना चाहिए, वो उस पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। पर वो जो एक पारिवारिक स्थिति थी, कठिनाइयाँ था, चार बहनें थीं, वो लोग भी पढ़ रही थी, भाई थे वो लोग भी पढ़ रहे थे, फादर अकेले साड़ी बुनाई से शिफ्ट कर गए थे, फिर फल सब्जी बेचने का काम करना शुरू किए थे।
एक बात हम अपने दर्शकों के लिए जानना चाहते हैं, पांच भाई चार बहनें, नौ बच्चों की शिक्षा, नौ बच्चों की परवरिश। माता जी आपने बताया कि हाउसवाइफ थी, वो बच्चों को संभालती थी हर तरीके से, और एक सिंगल हैंड अर्निंग। ये प्रश्न मैं आपके साथ इसलिए खास करके कर रहा हूँ क्योंकि आज एक बच्चा होता है और परिवार में चार लोग कमाने वाले होते हैं, फिर भी बच्चे की ज़रूरतें नहीं पूरी कर पाते हैं। फ़र्क शायद हमारी संस्कृति में, हमारी सभ्यता में, हमारी सोच में आ गया। दर्शकों, जिस शिक्षा की बात हम कर रहे हैं, जिस शिक्षा के पीछे आज हम लोग दौड़ रहे हैं, उस शिक्षा में और बुनियादी शिक्षा में जो इंसानियत की शिक्षा है, उसका अंतर मेरे ख्याल से हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपके साथ बातचीत में विजय जी ने बहुत ही भावनात्मक रूप में वो सारे चीज़ों का विश्लेषण कर दिया। वैश्विक समस्या का जो पहलू है ना, इन्होंने बहुत सुंदरता के साथ डिस्कस कर लिया। रेशियलिज्म की बात कर ली, जाति की बात कर ली, और तीसरी जो सबसे सुंदर बात इन्होंने कर दी कि सबसे बड़ी समस्या है कि हम इंसान नहीं बन पाए। हम जाति धर्म में बट तो गए, लेकिन जो हम बनने आए थे इंसान के उसमें आज तक वो नहीं बन पाए। अगर इंसानियत जाग जाए, अगर हम एक बेहतर इंसान बन जाएं, तो शायद ज़िंदगी के सारे समाधान निकल सकते हैं। हम आपके साथ इस बातचीत के सिलसिले को बढ़ा रहे हैं और आज जो आपकी मुलाकात है दर्शकों बहुत ख़ास है, क्योंकि आज हमारे प्रश्न नहीं हैं। आज हमें प्रश्न करने का मौका नहीं मिल रहा, क्योंकि जितनी सुंदरता से इस विषय को विजय शास्त्री जी निभा रहे हैं, हमें कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। उनको खुद पता है कि उन्होंने युवा वर्ग को, देश को, समाज को संदेश क्या देना है। हर बार हम संदेश मांगते हैं, इस बार ये संदेश बह रहा है, हर बातचीत के सिलसिले में ये संदेश आ रहा है। विजय जी, एक जो बुनियादी समस्या थी पैसे की,
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। देखिए, हम लोग पांच भाई और चार बहनें थे और मैं सबसे छोटा था। मेरे बड़े भाई मुझसे बीस वर्ष बड़े थे, यानी जब मैं पैदा हुआ रहा हूँगा तो वो युवा थे और वो परिवार के कामों में हाथ बटाते थे फादर के। और हमारे सभी भाई एक एक करके जो बड़े होते गए, बहनें, तो हम लोगों ने फादर को बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ा आर्थिक मुद्दे पर। बल्कि अब जैसे खेती होती थी तो हम लोग खेती में लगते थे, वो मंडी जाते थे तो हम लोगों के पास आम का बाग था, तो उस बाग से जैसे आम वगैरह टूटता था तो उसको पैक करना, उसको मंडी तक बड़े भाई साहब पहुंचा भी देते थे फादर के साथ, पूरा सहयोग किया।
मतलब शिक्षा का मतलब ये नहीं रह गया जो आज के ज़माने में और आज से चालीस साल पहले हम जाएं, आज की डेट में अगर बच्चा पढ़ रहा होता है तो वो पानी का ग्लास भी उठा करके नहीं पीता, वो कहता है मैं तो सब पढ़ रहा हूँ। वो एक जवाब देना जो हमारी संस्कृति के विरुद्ध में है, चाहे जाति धर्म किसी की भी बात कर लें, हमारे यहाँ कभी भी नहीं सिखाया जाता कि अपना काम खुद ना करो। लेकिन आज जो स्तर है एजुकेशन का और माँ बाप की भी शायद सोच बदल गई है। पहले बच्चे बराबर का योगदान देते थे पढ़ाई के साथ घर के कामों में,
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। और मैं तो मैं तो याद कर रहा हूँ कि हम आज वो स्थिति नहीं है हमारे भी घर में, बच्चे पढ़ रहे हैं, पढ़ने के नाम पर पूरा समय ले रहे हैं, पर हम लोग सुबह काम करके खेतों में, फिर खाना खा करके होमवर्क करके फिर जाते थे, फिर उधर से आते थे। रास्ते में ही एक बगीचा पड़ता था, उस बगीचा में सारे स्कूल के जो साथ में आने वाले बच्चे रुकते थे। हम हम नहीं करें केवल मेरा ही वो हालत था, हमारे साथ जितने सहपाठी थे लगभग सबों की वही हालत थी।
वो एक पूरे युग का अंतर आ गया।
हाँ, वो एक युग था। हम लोग बैठ करके बाग में, आप सोचिए, चार बजे घर स्कूल से निकलते हैं, रास्ते में एक बगीचा, बगीचा में सारे बच्चे बैठ के होमवर्क करते थे। इसके बाद घर आते थे, क्योंकि कल सुबह हम लोगों को होमवर्क करने का अवसर मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये नहीं होता था। सुबह का खेती करना होता था, पानी डालना होता था, बहुत कुछ करना होता था, फिर स्कूल जाना होता था।
सर, एक
स्कूल में एक दिन भी हम लोग गैप नहीं करते थे।
बच्चों के लिए आप क्या संदेश दें?
नहीं, यही कि ये जो जीवन है बहुत कठिन है, इसको अगर किसी स्पेसिफिक पॉकेट में रख करके जिएंगे तो वो ठीक नहीं है, मज़ा भी नहीं है।
मज़ा भी नहीं है शायद।
और हम लोगों को महसूस होता था कि खेती, मुझे याद है कि एक बार मैं खेलने के लिए निकला देखिए क्या क्या होती है बातें जो ज़िंदगी में अमिट हो जाती हैं।
जी।
मैं जा रहा था खेलने के लिए बच्चों के रास्ते में, मैंने पुरुषोत्तम दादा एक हमारे गांव के थे, वो हल चला रहे थे। मैं रुक गया। हमने कहा दादा पाँच मिनट मैं हल चला देता हूँ, आप थोड़ा आराम कर लीजिए। ऐसे ही मेरे मन में भाव आया। दादा ने कहा अरे नहीं नहीं भैया रहने दो रहने दो, आप बच्चे हो जाओ। मैं कहा नहीं नहीं दे दीजिए हमको, क्योंकि हल चलाने हम लोगों को आता था। वो दे दिए, वो एक पेड़ के नीचे सोए और मैं हल चलाने लगा। दस मिनट पाँच मैंने सोचा चलाएंगे फिर दादा आकर के आराम कर लेंगे करेंगे, लेकिन दादा तो गए सो, और मैं पूरा एक एकड़ ज़मीन था लगभग, मैं पूरा जोत रहा था। वो आधा लगभग वो जोते हुए थे पहले से, मैं जुताई किया और वो जगे ही नहीं, मैं जगाना भी नहीं चाह रहा क्योंकि वो गहरी नींद में सो रहे थे। इसके बाद जब मैंने पूरा जोत लिया तो मैं उनके सामने हल बैल को ले जा कर के खड़ा किया। हमने कहा और बताइए कुछ जोतता हूँ तो, तो उन्होंने वो घबरा करके उठे, अरे बेटा ये क्या अनर्थ हो गया ये वो। मेरे हाथों में छाले आ गए थे सब। फिर खेलने की बजाय मेरा खेल तो वहीं हो गया था। मैं घर गया, घर गया, माँ को मैंने दिखलाया तो माँ ने दो चाटे और लगाए। अरे ज़िंदगी भर तू हल ही चलाएगा, पढ़ लिख ले बेटा, कुछ बन जा। तो मुझे याद है कि मैंने उस दिन माँ से कहा था कि माँ चिंता आप मत करो, मैं हल भी चलाऊंगा और देश भी चलाऊंगा।
वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
और आज मुझे महसूस होता है कि उन सब चीज़ों ने हम लोगों को मैच्योर बनाया था।
कहीं ना कहीं शास्त्री जी आपसे बातचीत कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो जो फिज़िकल स्ट्रेंथ थी हमारी, उसने कहीं ना कहीं हमें इमोशनली भी बड़ा स्ट्रांग बनाया। पहले मेरे ख्याल से बच्चों को डिप्रेशन नहीं होता था, चाहे वो सौ में से बीस नंबर भी लाएं तब भी वो डिप्रेस नहीं होते थे, कहते थे कोई बात नहीं, पिताजी ने दो थप्पड़ मारने हैं, उसके बाद उन्हें फिर वहीं बैठ जाना टिक करके। ना तो डिप्रेशन में कमरे में अलग जा करके बैठते थे, ना टाइम होता था, क्योंकि अगर अलग जा करके बैठते तो माँ बाप ने दो थप्पड़ और मार देने होते थे। तो आज की डेट में वो काउंसलिंग तो हुआ नहीं करती थी बच्चों की।
ये माँ बाप को तो छोड़िए, स्कूलों में ये होता था।
जी।
मुझे याद है कि मैंने बहुत अच्छा एक सरस्वती जी का स्केच बनाया, टीचर को मैंने दिखलाया।
जी।
रामकिशोर सिंह करके हमारे मास्टर हुआ करते थे, ड्राइंग टीचर, और वो इंग्लिश टीचर भी थे। उन्होंने देखा, कहा क्यों रे ये तुमने बनाया है? हमने कहा हाँ गुरुजी मैंने बनाया। कहा मुझे विश्वास नहीं लगता तुमने किसी से बनवाया है। और इतना पर ही उन्होंने दस बेंत लगाए। बाद में हमें भी अजीब लग रहा कि मैंने बनाया, देखिए ये तो। फिर मैंने वो उन्होंने कहा कि अच्छा सही सही अब तो बताओ कि तुमने बनाया है कि नहीं। हमने कहा मैंने ही बनाया। तो उसके नीचे अच्छा सा मैंने सरस्वती माँ ऐसा लिखा था। कहा अच्छा ये लिख करके दिखाओ। मैंने एक सेकंड में लिख दिया उसको। कहा हाँ लगता है तुम्हें बना, अच्छा बेटा कोई बात नहीं।
मतलब पूजा पाठ करने के बाद उन्होंने कह दिया कि अच्छा कोई बात नहीं।
और इस तरह से मुझे लगा, समझ में नहीं आया कि क्या ये क्या हो गया, पर ये बात मैं जाकर के घर थोड़ी नहीं बताया, क्योंकि मास्टर साहब हमारे यहाँ आते थे कभी कभी और उनको चाय वगैरह भी मिलता था। अब अगर मैं ऐसी बात घर में शेयर कर देता तो मुझे लगता था कि कहीं घर के लोगों का मास्टर साहब के प्रति कोई।
और दूसरी एक चीज़ और भी थी विजय जी, जो पहले जो था ना, अगर बच्चे शिकायत भी करते थे ना तो शायद बच्चों को एक दो घर में और लग जाते, बजाय इसके कि टीचर को कुछ कहा जाता।
बिल्कुल बिल्कुल, मुझे याद नहीं है, मुझे याद नहीं है कि मेरे फादर या मेरी मदर कभी भी स्कूल गई होंगी।
तो वो एक संस्कृति ही अलग थी।
हाँ, एक दो बार ज़रूर मेरे बड़े भाई साहब वो गए स्कूल, बाकी तो हम लोग खुद ही अपने प्रयास से फॉर्म भरना, कंपटीशन देना, सिलेक्शन होना, ये सारा चीज़ हम लोग करते रहे। मैंने बीए किया बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से, फिर एमए, एमबीए और मैनेजमेंट कोर्स में मैंने डॉक्टरेट किया। और कभी भी इन सब चीज़ों के लिए घर वालों से कोई सुझाव या कोई ऐसी चीज़ें नहीं थी, क्योंकि हम लोगों को खुद ही भविष्य को तय करना था और उस रास्ते पर बढ़ना था। मुझे नहीं लगता कि आज के बच्चे इतनी स्वतंत्रता के साथ अपने जीवन का निर्णय करते हैं, पर देखने में तो यही आता है कि वो बिल्कुल स्वतंत्र हैं,
वो स्वतंत्रता का पर्याय दूसरा हो गया, उसका अर्थ दूसरा कर दिया गया।
बिल्कुल बदल गया है।
दर्शकों, खास करके माँ बाप से मैं सिर्फ इतना ही एक गुजारिश करना चाहूँगा, इन्होंने बंद शब्दों में आपको बता दिया कि अगर बच्चा माँ बाप से आकर के शिकायत करता तो उसका परिणाम क्या होता और बच्चे ने शिकायत घर में आकर के क्यों नहीं करी। ये एक बहुत ज्वलंत प्रश्न है इस समय हमारे समाज का, हमारी शिक्षा का, कि इतने अधिकार आज की डेट में बच्चों को दे दिए गए हैं कि शायद शिक्षक आज राजनेता सुशिक्षित समाज की संरचना नहीं कर सकता। वो स्वतंत्रता जो शिक्षक के पास, एक गुरु के पास होती थी, वो पूर्ण स्वतंत्रता आज बच्चों के पास चली गई और उसको काउंटर करते हैं पेरेंट्स। हमने अपने बच्चों को शायद इतना ज़्यादा डेलिकेट बना दिया है कि धूप में वो खड़े नहीं हो सकते, बारिश में वो सामर्थ्य नहीं है उनके अंदर उसको बर्दाश्त कर पाने की। लेकिन एक सुदृढ़ राष्ट्र समाज की कल्पना तभी करी जा सकती है जब हमारे बच्चे सुदृढ़ होंगे। हम इसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे, समझदार को इशारा काफ़ी होता है। विजय जी से आगे बातचीत का सिलसिला हम बढ़ाते हैं। तो शास्त्री जी, यहाँ तक का सफ़र हो गया, माँ बाप की दुश्वारियाँ आपने बंद शब्दों में गिना दी, बड़े भाई का सहयोग गिना दिया, और किस तरीके से एक बच्चे ने अपने परिवार, समाज और वो जो एक संस्कृति थी घर के आसपास की, सबको लेकर के आप आगे बढ़ते गए। आपने शिक्षा पूर्ण की, डॉक्टरेट ली, और उस विषय पे ली जो शायद मेरे ख्याल से कहना तो नहीं चाहिए, बट उस समय में बहुत एक रेयरेस्ट ऑफ रेयर थिंग रही होगी।
बिल्कुल।
और दोस्तों, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बी एच यू, बहुत सारे हमारे दर्शक हैं जो बाहर बैठे हैं इस दुनिया के अलग अलग कोनों में, करीब करीब सारे देश हमने टच कर लिए हैं। बी एच यू केवल टाइप करके देख लीजिएगा, पता चल जाएगा कि क्या स्तर है और कैसे शिक्षा मिलती है और क्या महत्व है उस शिक्षा का।
बीएचयू के साथ तो मेरा एक विशेष रिकॉर्ड भी जुड़ा हुआ है।
जी।
जैसे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से तो तमाम छात्र निकलते हैं, पूर्व छात्र के रूप में राजनीति में जाते हैं, एमपी एमएलए मिनिस्टर्स बनते हैं। पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने 1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना किया था। तब से लेके अभी तक एक ऐसा रिकॉर्ड है जो मेरे साथ जुड़ा हुआ है। वो रिकॉर्ड ये है कि जब मैं वर्तमान छात्र था, वहाँ का डॉक्टरेट कर रहा था, तभी मैं पार्लियामेंट मेंबर हो गया था।
वाह,
अब ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के लिए एक रिकॉर्ड तो छोड़िए, एक समस्या बन गया था। क्या समस्या था कि प्रोटोकॉल में मैं जिनको सर कहता था, अब उनको सर मुझे कहना था। ये हालात हो गई थी, लेकिन मैंने इसका समाधान निकाला था। मैंने तुरंत अपने डिपार्टमेंट में भेजा था ये मैसेज कि मेरा और विश्वविद्यालय कैंपस में वही प्रोटोकॉल होगा जो एक छात्र और शिक्षक का होता है।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। मेरे ख्याल से दर्शकों, आ, बहुत अच्छा मैसेज दिया है इन्होंने एक स्टूडेंट को कि even though when we rise in life, when we rise in the standard of living you can say, और Social स्टेटस का जो एलिवेशन है वो इतना महत्वपूर्ण नहीं होता कि वो हमारे शिक्षकों से भी ऊपर चला जाए।
<laughs> बिल्कुल, उस समय मुझे अच्छा लगा था। आ, मैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में पहली बार गया था। वाइस चांसलर ने एमपी बन करके, पार्लियामेंट मेंबर, वाइस चांसलर ने मेरा स्वागत किया। अपने वीसी लॉज में उन्होंने एक छोटी सी टी पार्टी भी रखी थी, उस वीसी के सामने जिसके सामने हम लोग खड़े नहीं होते थे।
बहुत सही बात है।
<laughs> फिर टीचरों के साथ जो मेरे प्रोफेसर्स और डीन हेड इत्यादि थे उनके साथ गया, छात्रों के साथ मेरा इंटरेक्शन हुआ।
लोगों ने भी आ, मैं मेरे ना ना कहने के बावजूद भी मुझको टीचर्स और छात्रों ने तो वहाँ पर सर बोला ही। हालांकि मैं कभी नहीं चाहता था कि मेरा इस तरह से वहाँ हो। मैं एक सामान्य, और मुश्किल ये था, मैं एक दलित वर्ग से था, एक साधारण छात्र था, और आ, कभी भी विश्वविद्यालय के पॉलिटिक्स में मैंने हस्तक्षेप भी नहीं किया था। बल्कि हम तो जब हमारे छात्र नेता कभी क्लासेस में आकर के डिस्टर्बेंस करते थे तो मैं उनको थ्रेटनिंग भी देता था कि क्लास में अगर आप लोग डिस्टर्ब करेंगे तो हम लोग आपको वोट नहीं देंगे। <laughs> तो वो लोग बाहर चले जाते थे, अच्छा ठीक है आप लोग गेट पर आ जाओ, वहाँ पर हम लोग बात करेंगे, एड्रेस करेंगे, ऐसा करके। मेरे साथी तो भरोसा भी नहीं करते थे कि मैं कभी राजनीति में जाऊंगा। मैं पढ़ लिख करके, इनफैक्ट मेरी वही डिटर्मिनेशन था कि मैं कुछ सोल्यूशन दे, देना चाहता हूँ देश को।
समाज को एक जो आर्थिक समस्याओं का जो एक आपका विचार दृष्टिकोण शुरू से था। दर्शकों, एक कहने तो नहीं चाहिए बट एक शब्द निकल के आया अभी, दलित वर्ग, विजय जी ने बोला अपने बारे में। विडंबना देखिए, हम उस देश से, हम उस संस्कृति से हैं जहां पर कहते हैं या देवी सर्वभूतेषु जाति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। आज़ादी के इतने वर्षों के बाद भी हम अभी भी उस मानसिकता से बाहर निकल नहीं पा रहे हैं। क्यों? कारण हमें ढूंढना होगा। ब्राह्मण कौन है? जिसने ब्रह्म को प्राप्त करा वो ब्राह्मण है। शिक्षा जिसने ली, जिसने समाज को, समाज के निर्माण में योगदान दिया, उसकी वही जाति हो जाती है। दर्शकों, यदि हमें देश को बनाना है, मानवता को बनाना है, मानव को बनाना है, एक नई सोच, एक सकारात्मक सोच और एक दिशा देनी है, तो कहीं ना कहीं अब हमें सबको एक साथ हाथ बढ़ाना है और इस विचारधारा से बाहर निकलना भी है और निकालना भी है। बहुत ज़रूरी है हमारे राष्ट्र के लिए, हमारी मानवता के लिए। दर्शकों, बातचीत हम जारी रख रहे हैं और हमें उम्मीद है कि जितनी भी हम आपके साथ बातचीत करते हैं, खास करके जो राजनीतिक जीवन के लोग हैं, इनकी दुश्वारियां, इनकी जो जीवन शैली है, वो अपने आप में ही इनके लिए एक बहुत बड़ी समस्या होती है, क्योंकि पूरी दुनिया की उम्मीद होती है कि हर जगह मौजूद होंगे, हर जगह पहुंचेंगे, किसी को ना नहीं कर सकते, और उस ना ना करने के पीछे जितना कुछ इनको फेस करना पड़ता है वो एक बार हमें ज़रूर सोचना चाहिए। खाली पद पे बैठ जाने से, कुर्सी पे बैठ जाने से कोई नेता नहीं हो जाता। नेता होने के लिए उसको अपने जीवन का सर्वस्व न्यौछावर करना पड़ता है समाज पे और राष्ट्र पे।
आगे हम इस सिलसिले को लेके चलते हैं।
देखिए, दलित समस्या की जो आपने बात कहा, मैंने तो रेफरेंस में दलित शब्द प्रयोग किया था, लेकिन दलित समस्या वास्तव में हमारे देश की एक बड़ी समस्या है।
बहुत बहुत बड़ी समस्या है सर।
लेकिन <clears throat> हमें ऐसा लगता है कि दलित समस्या का समाधान की दिशा में हमने अभी तक कोई कदम ही नहीं उठाए हैं। देखिए, है क्या दलित समस्या, पहले तो ये देखिए, तमाम लोग कहते हैं रिजर्वेशन, ये सारी चीज़ें। आप देखिए, दलित वर्ग का एक व्यक्ति अगर बहुत पढ़ाई लिखाई कर ले तो अंततोगत्वा समाज में तो लौटना ही होता है, तो समाज में उसकी क्या पहचान होती है? पढ़ा लिखा दलित, इससे ज़्यादा नहीं होता। अगर दलित समाज का कोई व्यक्ति डॉक्टरी या इंजीनियरिंग पढ़ ले, डॉक्टर इंजीनियर बन करके जब वो सोसाइटी में वापस आता है तो वहाँ उसकी पहचान क्या होती है? इतना पढ़ाई लिखाई के बाद भी दलित डॉक्टर, दलित इंजीनियर। अगर पढ़ाई लिखाई करके एक दलित समाज का व्यक्ति आईएएस आईपीएस कर लेता है तो तो दलित अधिकारी के रूप में जाना जाता है, दलित आईएएस दलित आईपीएस के रूप में। विकास को और आगे बढ़ाते हैं, अगर बहुत मेहनत से बहुत दिन रात परिश्रम करके अगर एक दलित नौजवान अरबों रुपए कमा ले, सौ करोड़ रुपए, तो उसको क्या बोला जाता है? पैसे वाला दलित। अगर उसके भी आगे जाए, जैसे हम लोग हैं, 20 लाख लोगों में चुन करके हम लोग दिल्ली के में आते हैं और जब संसद भवन में बैठते हैं तो वहां क्या बोला जाता है? दलित सांसद, दलित विधायक, दलित नेता। और विकास को और आगे बढ़ाएं आप, जो एक्सट्रीम तक पहुंचाते हैं कि अगर कोई दलित राष्ट्रपति देश का बन जाता है तो, तो दलित राष्ट्रपति, यानी राष्ट्रपति भी दलित होने लगा। यानी दलित कितना भी विकास कर ले दलित वर्ग का व्यक्ति, अंततोगत्वा उसको दलित की ही पहचान मिलती है। ये टैग जो उसके ऊपर दलित का लगता है, ये कैसे इससे मुक्ति मिले? क्या संविधान के पास कोई ऐसा है सलूशन? क्या सोसाइटी के पास ऐसा है सलूशन? मैं क्या संसद के पास है इसका सलूशन? नहीं है, क्योंकि क्योंकि अभी तक इसका सलूशन ही नहीं ढूंढा गया। आप सोचिए, रोग कहाँ है और इलाज कहाँ हो रहा है? क्या ये सफल इलाज होगा क्या?
शास्त्री जी, इसका सोल्यूशन आप ही ने दिया था, इंसानियत, मानवता, और अगर उसका गुण जागृत हो जाए तो ये सारी चीज़ें बहुत गौण हो जाती है, बहुत छोटी सी रह जाती है।
वो तो एक फाइनल सलूशन है, वो एक फाइनल सलूशन है। आज जैसे हमारा बेटा उसको जब रिजर्वेशन मिला पढ़ाई में तो उसको बच्चे चिढ़ाते थे कि कोटे वाला। तो एक दिन वो आकर मुझसे पूछा कि ये कोटे वाला क्या है, मुझको बच्चे कुछ टॉन्ट करते हैं ऐसा। हमने कहा क्योंकि रिजर्वेशन, शेड्यूल कास्ट रिजर्वेशन का एक कोटा होता है, उसमें तुमने एडमिशन लिया है, इसलिए वो लोग ऐसा बोल सकते हैं। फिर ऐसा क्यों होता है, ये कोटा हमें क्यों मिला? मुझे आश्चर्य हुआ कि मेरा बेटा जो हम दलित इशू पर इतना काम कर रहे हैं, उसको दलित का मतलब भी नहीं, शेड्यूल कास्ट की इस समस्या का मतलब नहीं, रिजर्वेशन क्यों उसको दिया गया ये नहीं पता, तो अन्य लोगों की क्या हालात होगी। रियली मैं, मैं चाहता हूं कि इसको, इस विषय को खुलासा हो, दलितों को, को क्यों रिजर्वेशन मिलता है, दलित कौन है, क्या है वो, कैसे दलित हो गए, क्या प्राचीन काल में जो शूद्र थे क्या वही दलित हैं? डॉक्टर अंबेडकर ने एक किताब लिखा है, हू वेर शूद्रास, बहुत महत्वपूर्ण किताब है उनकी। उनके पहले पेज के थर्ड पैराग्राफ में उन्होंने लिखा है, हू वेर शूद्रास नाम की किताब के, कि जो प्रेजेंट दलित हैं भारत के, ये प्राचीन या वैदिक कालीन शूद्र नहीं हैं, और शूद्रों के लिए क्या नियम कानून बने हैं वो इन दलितों पर लागू नहीं होते। और उन्होंने पैराग्राफ क्लोज किया है ये कहते हुए कि भारत के इतिहासकारों को भारत के इतिहास का समुचित ज्ञान होता तो गत शताब्दी के भीषण नरसंहार को रोका जा सकता था। यानी हमारे यहाँ आज भी आचार्य रजनीश जैसे लोगों का मैंने ऑडियो सुना है, उन्होंने कहा है वो शूद्र शूद्र, वो शूद्र कहते हैं दलितों को, जबकि डॉक्टर अंबेडकर तो दलित इशू के एक्सपर्ट माने जाते हैं। उन्होंने स्पष्ट लिखा कि जो भारत के वर्तमान दलित हैं, they are not Shudras, and what's rules and regulation which is made for the Shudras can not be impose on the Dalit. तो दलित क्या है इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए थी, जो देश ने नहीं किया, और इसीलिए दलितों को क्यों रिजर्वेशन दिया जाता है ये स्पष्ट नहीं हो पाता है। अब वो ये लगता है ये शूद्र हैं, पर शूद्र तो है नहीं, क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर ने लिखा। देखिए इतिहास कितना गुमराह है। डॉक्टर अंबेडकर ने 1927 में मनुस्मृति को जला दिया। देखिए गुमराह कैसे है पूरा, पर डॉक्टर अंबेडकर ने 1948 में एक किताब लिखा जिसका नाम था दी अनटचेबल। उसके पेज नंबर 99 पर उन्होंने लिखा, there was no untouchability in Manu era, Shudras and Antyas was never untouchable in India. लेकिन जो भारत के दलित हैं ये अनटचेबल हैं, क्योंकि भारत सरकार के गजट के हिसाब से शेड्यूल कास्ट वही हो सकता है जो हिंदू फोल्ड में या तो अनटचेबिलिटी की उसके साथ प्रैक्टिस होती है और वो अनक्लीन ऑक्यूपेशन में, ये दो आधार के अलावा तीसरा आधार नहीं है, वही दलित होता, वही शेड्यूल कास्ट। तो शेड्यूल शूद्र तो अनटचेबल था ही नहीं और दलित अनटचेबल है, तो यानी अनटचेबिलिटी आई कब? और इस संदर्भ में डॉक्टर अंबेडकर ने स्पष्ट लिखा है, हालांकि उससे थोड़ा सा मैं सहमत नहीं हो पाता, थोड़ा थोड़ा मतलब उसके टेन परसेंट, बाकी नाइन्टी परसेंट से मैं सहमत हूँ। उन्होंने नाइनटीन फोर्टी एट में ही जो वो किताब लिखा दी अनटचेबल, इसके लास्ट पेज पर यानी पेज नंबर 106 पर उन्होंने लिखा कि भारत में अनटचेबिलिटी का एकमात्र अगर कारण है तो बीफ ईटिंग है, गोमांस भक्षण। ये डॉक्टर अंबेडकर ने लिखा। आज कितना चर्चा चल रहा है बीफ पर, सारी चीज़ों पर, पर ये डॉक्टर अंबेडकर की फाइंडिंग थी कि भारत में अनटचेबिलिटी का अगर एकमात्र कोई कारण है तो गोमांस भक्षण है। और यह मेरे ख्याल से उन्होंने कहा कि 200 से 600 के दो दूसरी से छठवीं शताब्दी के बीच में हुई। शोध की सरलता की दृष्टि से मैं इसको चौथी शताब्दी मान लेता। यही थोड़ा सा मैं मेरे मन में आता है कि भारत में तो बीफ ईटर्स यानी अरेबियन फोर्सेस जो बीफ खाते थे, अरब के आक्रांता जो भारत पर अटैक करते थे, वो बीफ ईटर थे, तो वो तो बारहवीं शताब्दी में यहाँ पर आना, शासन करना शुरू किए, इसलिए छठवीं शताब्दी के बजाय मैं उसको बारहवीं शताब्दी मानता हूँ। और क्यों? क्योंकि इसके भी कारण मुझे मिले। शेड्यूल कास्ट की जो दो कारण हैं, एक अनक्लीन ऑक्यूपेशन, एक अनटचेबिलिटी का प्रैक्टिस, ये दोनों ट्वेल्थ सेंचुरी के पहले का मुझे नहीं मिलता। ट्वेल्थ सेंचुरी के पहले एक भी भारत में अनटचेबिलिटी का कोई उदाहरण नहीं मिलता। जितने मैथोलॉजी, धर्म ग्रंथ सबका अध्ययन करने के उपरांत मैं बोल रहा हूं। और दूसरा अनक्लीन ऑक्यूपेशन, अस्वच्छ व्यवसाय का भी है। ये मैला ढोना, चमड़े का काम, ये सब तो भारतवर्ष में बारहवीं सदी के पहले है ही, था ही नहीं। आज इन्हीं में इन्वॉल्व लोग दलित के रूप में जाने जाते हैं। तो कौन सी ऐसी परिस्थिति थी जब भारत में ये दलित वर्ग का उदय हुआ? मैं इस संदर्भ में बहुत गहराई तक मैंने अध्ययन किया है और मैंने वो उस कारण को भी पॉइंट आउट किया। कम से कम पाँच छः किताबों में मैंने उसको उस उन कारणों को लिखा है जो दुनिया के सामने मैंने रखा है कि ये जो वाल्मीकि जाति के लोग होते हैं या ये जो चर्मकार जाति के लोग होते हैं, खटीक जाति के, जो दलित जातियां हैं, एक्चुअली शेड्यूल कास्ट में 1208 कास्ट हैं और शेड्यूल टाइप में 465, 465 जातियां हैं।
ये तो इतनी जातियां हैं, इनकी उपजातियां कितनी हैं। भारत का वो नक्शा आपको मैं बताऊं तो हैरान होंगे। ट्वेल्थ सेंचुरी के पहले का भारत और उसके बाद के भारत में अंतर आ गया। ट्वेल्थ सेंचुरी के पहले के भारत का जो हिंदू फोल्ड था उसका ताना बाना फैब्रिक्स क्या था? चार वर्ण थे, 117 गोत्र थे मात्र, और 36 कास्ट थे, केवल 36 जातियां थी। आज भी पहाड़ों में चले जाएं या नेपाल इत्यादि में तो वहाँ 36 जातियों का ही कॉन्सेप्ट है। पर भारत सरकार के गजट के हिसाब से आज जानते हैं कितनी जातियां? साढ़े छः हजार जातियां हैं और पचास हजार से ज़्यादा उपजातियां हैं, यानी कास्ट विद इन कास्ट। सिर्फ एक ब्राह्मण जाति में एक हज़ार आठ उपजातियां हैं, सिर्फ एक क्षत्रिय जाति में बारह सौ पैंसठ उपजातियां हैं। इतनी तो अभी हमें मिली हैं, इससे ज़्यादा ही होंगी। लोअर कास्ट में, सो कॉल्ड लोअर कास्ट जिसको कहते हैं, सिर्फ एक चर्मकार जाति में चार सौ दस उपजातियां हैं। सिर्फ एक खटिक जाति में, जो मांस का व्यवसाय करती है, इस जाति में अठारह सौ इकहत्तर, eighteen hundred seventy one सब कास्ट है। जो हिंदू फोल्ड में सबसे लोवेस्ट कास्ट सो कॉल्ड जिसको कहा जाता है, मैं दिल को बहुत कड़ा करके वो बात उच्चारण करता हूँ, यानी वाल्मीकि जाति, सफाई कर्मी जाति, उनमें 623 उपजातियां हैं। और इन सारी जो दलित उपजातियां हैं और जातियां, अगर इन पर सामाजिक रूप से अगर गहरी दृष्टि डालेंगे तो इनमें 90% जातियां क्षत्रियों के उपजातियों से, गोत्रों से मिलती हैं और 10% ब्राह्मणों के। ऐसा लगता है कि ब्राह्मण और ये देखने में कि ये या तो ब्राह्मण थे या क्षत्रिय थे, अब दलित जाने जाते हैं। पर मैंने अपनी किताबों में एक दूसरा विषय उठाया है कि ये ब्राह्मण और क्षत्रिय दलित कैसे बन गए, और उसका पूरा कारण मैंने दिया है। मैक्सिमम किताबों पर मैंने फुटनोट तक दिए हैं, केवल रेफरेंस लास्ट में नहीं दिया है। उसी पेज में जहां मैंने समस्या देखा वहीं नीचे रेफरेंस भी दिया है, ये कहकर कि दलित समस्या का समाधान होना चाहिए। और दलित समस्या का समाधान राजनीतिक नहीं है, आर्थिक भी नहीं है और शैक्षणिक भी नहीं है। दलित समस्या का समाधान अगर है तो केवल और केवल सामाजिक है। मुझे याद है कि उत्तर प्रदेश में जब कल्याण सिंह जी वंचित शब्द का प्रयोग किए थे तो मैंने पूछा था कि भाई साहब, वंचित का मतलब क्या निकाल रहे हैं आप? मूलभूत आवश्यकता की चीज़ों से वंचित रह जाना, रोटी कपड़ा और मकान न मिलना, यही है। तो ये तो एक ब्राह्मण भी हो सकता है, एक क्षत्रिय भी हो सकता है, एक दलित तो है ही।
कोई भी हो सकता है दुनिया का।
पर क्या एक ब्राह्मण दलित हो सकता है क्या?
अछूत हो सकता है क्या? क्या एक क्षत्रिय क्या अछूत हो सकता है क्या? दलित का मतलब अनटचेबल, दलित का मतलब लो, सामाजिक व्यवस्था में निम्न, ये जो मीनिंग निकाली जाती है ये सो कॉल्ड। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आखिर में ये दलित हैं कौन। इनफैक्ट जब आउटसाइडर फोर्सेस यानी विदेशी अरेबियन फोर्सेस जब भारत पर अटैक करती थी तो पूरा देश उनके सामने खड़ा होता था, उनका प्रतिकार करता था, विरोध करता था। पर उनका जो मेन टारगेट कौन होता था, उनके मार्ग का सबसे बड़ा रोड़ा कौन होता था, अवरोध, तो धर्म और संस्कृति के नाम पर ब्राह्मण होता था और भौगोलिक सीमा की रक्षा के नाम पर क्षत्रिय होता था। तो अरेबियन फोर्स का मेन एनिमी यही ब्राह्मण क्षत्रिय होते थे। वो इनको परास्त करते थे, इनसे संघर्ष करते थे, लड़ाई झगड़ा करते थे, बड़ी संख्या में।